मित्रों, अगर न तो हिंदू धर्म की पुरानी कथाओं पर नजर डालेंगे तो यह पता चलता है कि भगवान शिव की पूजा देवताओं के अलावा राक्षस, असुर, आर्यन, दक्ष सभी करते हैं। कहा जाता है कि भगवान शिव ने न सिर्फ भगवान राम को वरदान लिए थे, बल्कि बस मैजिक और शुक्राचार्य जैसे असुरों को वरदान देने वाले भी दरबारी शिव ही थे। लेकिन मित्रों, क्या आपने कभी ये सोचा है कि जहां सभी असुर भगवान विष्णु से तो नफरत करते थे, वहीं महादेव को भूत, प्रेत और उन्हें प्रसन्न करने के लिए उनकी तपस्या स्थगित किया करते थे? तो अगर मित्रों आप भी इसी प्रश्न का उत्तर जानना चाहते हैं कि आखिर क्यों असुरों को भगवान शिव इतने प्रिय थे, तो बने रहिए मेरे साथ आज के इस वीडियो के अंत तक। नमस्कार और स्वागत है आप सभी का गेल डिवाइन टीम स्पिरिट एक बार फिर। मित्रों, असुरों द्वारा भगवान शिव की पूजा करने का सबसे पहला कारण चाहिए कि भोलेनाथ अति शीघ्र प्रसन्न होने वाले देवता हैं। दुल्हन आधे नाम से ही बोलें जो सब कुछ जानते हुए भी अपने भक्त को वरदान देने से पीछे नहीं हटते। वैसे भोलेनाथ का असुरों को वरदान देने का एक कारण ये भी है कि अगर भगवान शिव उन्हें वरदान नहीं देंगी तो फिर उन्हें असुरों के सर्वनाश के लिए श्रीहरि इसी धरती पर अवतारी कैसे लेंगे, और अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर अधर्म पर धर्म की जीत होगी कैसे? इसके अलावा भगवान शिव को आशुतोष भी कहा गया है, अर्थात अति शीघ्र प्रसन्न होने वाला। दुनिया को प्रसन्न करने के लिए किसी धार्मिक अनुष्ठान या फिर कर्मकांड की आवश्यकता नहीं पड़ती, बल्कि उन्हें तो जो सच्चे मन से सिर पर जल भी चढ़ाएं वो इससे भी प्रसन्न हो जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ ये कहा जाता है कि श्रीहरि को प्रसन्न करने के लिए मनुष्य का पूरा जीवन भी गीता में भगवान विष्णु बहुत ही सोच समझकर और भक्त को परखने के बाद ही उसे कोई वरदान दे देते हैं। ऐसे में श्रीहरि को प्रसन्न करना वो भी बेहद कम समय में असुरों के बस की बात ही नहीं थी, और क्योंकि वो व्यवहार से धैर्यवान भी नहीं होते, ऐसे में वो भगवान शिव की आराधना करते थे। मित्रों, असुरों द्वारा भगवान शिव की आराधना करने का एक और कारण ये भी है कि महादेव बहुत प्रधान है, अर्थात उनके लिए पूजा की विधि कोई मायने नहीं रखती। अगर उनके लिए कुछ मायने रखता है तो वो है भक्त का भक्ति बाद। भोलेनाथ के लिए दैत्य भी उतने ही प्रिय हैं जितने की देव। इसीलिए भोलेनाथ ही एक ऐसे भगवान हैं जिनकी पूजा देवता और असुर दोनों ही करते हैं। धर्म शास्त्रों में भी इस बात का मिलता है कि महादेव असुरों को भी अपने पास से स्थान दे दें, वो कभी किसी के साथ पक्षपात नहीं करते, इसीलिए वो असुरों को भी उतने ही प्रिय हैं जितने देवों को। इसके अलावा वो बौद्धिक और अलौकिक दोनों संपदाओं के स्वामी हैं और वो दोनों प्रकार के इच्छित फल प्रदान कर दें।
जबकि दूसरी तरह से भगवान विष्णु को दो दिव्य वस्तुओं को वरदान रूप में देने में संकोची माना गया है। और यही कारण है कि उनके भक्त उनसे अगल भक्ति या फिर मोक्ष का वरदान चाहते हैं, लेकिन असुरों को जो भर्ती कर वस्तु जैसे धनी राज्य और ऐश्वर्य ही चाहिए होता तो फिर भला ऐसे में वो श्रीहरि की तपस्या क्यों ही करते। लेकिन मित्रों, ऐसा भी हरगिज नहीं है कि सारे असुर भोलेनाथ के ही भक्त, तो कुछ ये सात्विक असुर भी जैसे प्रहलाद और विभीषण भगवान विष्णु के भक्तों रह चुके असुरों द्वारा श्रीहरि की पूजा नहीं करने का तीसरा लेकिन सबसे बड़ा कार्य लीजिए कि बनवारी शिव के अवतार देवताओं और असुरों दोनों को सद्मार्ग के अच्छे रास्ते पर लाने वाली होती है। वहीं नारायण के अवतार मूलतः असुरों के नाश के लिए ही हुए हैं, फिर चाहे वो रावण के नाश के लिए लिया गया रामावतार हो या फिर हिरण्यकश्यपु के वध के लिए श्रीहरि का नरसिंह अवतार। अब तो इसी कारण से असुर हमेशा से ही भगवान विष्णु को अपना शत्रु मानते आए हैं और भला कोई असुर अपने ही शत्रुओं की पूजा या फिर तपस्या क्यों ही करेगा। तो मित्रों, ये थे वो कुछ एक कारण जिस कारण असुर भगवान विष्णु की नहीं बल्कि भगवान शिव की आराधना करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी आज की ये प्रस्तुति पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करने के साथ साथ अपने मित्रों रिश्तेदारों के साथ भी साझा अवश्य करें। ऐसी सभी आध्यात्मिक और धार्मिक कथाओं के लिए जुड़े रहें दस डी वाई डीजल परिवार के साथ। तो फिलहाल आज के लिए बसे इतना ही, अब इजाजत दी।